दोस्तों सबसे पहले आप प्रूफ देख लीजिए, मैंने एक रिचार्ज किया आठ सौ उनसठ रुपये का, ठीक है, और जो मेरा कटा आठ सौ अट्ठाईस रुपये, ठीक है, आठ सौ अट्ठाईस रुपये कटा। यहाँ पर मुझे टोटल इकतीस रुपये, थर्टी वन रुपीज़ का प्रॉफिट हुआ मात्र एक रिचार्ज में।
दोस्तों आज तक मैंने बहुत सारी वीडियो बनाई है कि आप रिचार्ज करके पैसा कैसे कमाएंगे, लेकिन दोस्तों यह वीडियो देखने के बाद में आपको यकीन नहीं होगा कि यह एप्लीकेशन इतना ज्यादा कमीशन दे सकती है। और हाँ, इसमें आपका पैसा फंसने का कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि यह रजिस्टर्ड एप्लीकेशन है, तो कोई एक फेक नहीं है कि चलो यार मतलब पैसा डाला पैसा डूब गया या भग गई कल को बंद हो गया, ऐसा कुछ भी नहीं। और हाँ, मैं आपको बता दूं कि मैं ईजेड पेमेंट के बारे में आप लोगों को बताता था, काफी अच्छी एप्लीकेशन है, आज भी मैं उसे यूज करता हूं और वहां से हमने काफी अच्छा खासा पैसा कमाया, क्योंकि वहां पर रेफर एंड अर्न का ऑप्शन था और इस एप्लीकेशन में रेफर एंड अर्न का नहीं है। तो भाई एप्लीकेशन वालों रेफर एंड अर्न का डाल दो, आपकी एप्लीकेशन सबसे टॉप पर हो जाएगी। तो आज की इस वीडियो में हम आपको एक न्यू एप्लीकेशन के बारे में बताएंगे जहां पर आपको साढ़े तीन परसेंट कमीशन मिलेगा। जी हाँ, डायरेक्टली साढ़े तीन percent V I, Airtel, Vodafone, B S N L, किसी पर भी करो कोई दिक्कत नहीं, आपको डायरेक्टली साढ़े तीन परसेंट कमीशन मिल जाएगा। बाकी सारे एप्लीकेशन में मैं ईजेड पेमेंट की बात करूं तो वहां पर जैसे साढ़े चार परसेंट बी एस एन एल में और एक परसेंट जियो में, एक परसेंट एयरटेल में, कुछ इस तरीके से वहां पर उन्होंने कमीशन रखा है। लेकिन इस एप्लीकेशन में डायरेक्टली साढ़े तीन परसेंट। तो चलिए हम आपको बताते हैं, अगर आप रिचार्ज करते हैं ना घर वालों का, बाहर वालों का, तो भाई आप चार से पांच रिचार्ज करके, चार से पांच रिचार्ज करके, अगर एक महीने दो महीने का रिचार्ज कर रहे हैं ना, चार से पांच रिचार्ज करके आप इजीली अपना रिचार्ज फ्री में कर सकते हैं, मेरी गारंटी है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हो, जान लेते हैं कौन सी एप्लीकेशन है, कैसे यूज करना है। लेकिन छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज वीडियो को एक लाइक जरूर देना और इस वीडियो को शेयर भी कर देना। हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर देना। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना आप कौन सी एप्लीकेशन को यूज करते हैं, कमेंट करके जरूर बताना। सो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना पड़ेगा। आप देख सकते हैं कि ये एप्लीकेशन है, तो इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नहीं तो आप प्ले स्टोर में सर्च करेंगे direct pay4u, आपको मिल जाएगा। अब इसका अर्ली एक्सेस है तो आपको इंस्टॉल करके ओपन कर लेना है। तो जैसे आप ओपन करेंगे यहाँ पर भाषा सेलेक्ट करने के लिए बोलेगा, तो आप अपने हिसाब से अपनी भाषा सेलेक्ट कर लेना। फिलहाल मैं यहाँ पर इंग्लिश करके कंटिन्यू कर देता हूँ। अब यहाँ पर मैं नेक्स्ट कर देता हूँ, नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट। यहाँ पर कुछ परमिशन मांगेगा, आपको परमिशन दे देना है। अभी यहाँ पर परमिशन आप देख सकते हैं, अलाउ परमिशन पे क्लिक करते हैं, यहाँ से अलाउ कर देते हैं, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर हमको अपना मोबाइल नंबर डालना है, तो हमने मोबाइल नंबर डाल दिया। अब हम लॉगिन विथ ओटीपी पर क्लिक करते हैं। अब जैसे हम क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर यह पूछ रहा है आपके पैन कार्ड में क्या नंबर है, ईमेल आईडी, पिन कोड। तो चलिए पैन कार्ड में हमारा नाम क्या हम डाल देते हैं। यहाँ पर हम एक ईमेल आईडी डाल देते हैं। अब यहाँ पर एक पिन कोड डाल देते हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमने सारी चीज़ें डाल दी है और नीचे ऑटोमेटिक जो हमारा ओटीपी वो आ चुका है। अब हम रजिस्टर पे क्लिक करते हैं। पिन कोड आपको छः नंबर का डालना है, ठीक है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पे फॉर यू के टर्म एंड कंडीशन है, तो आपको यहाँ से एक्सेप्ट कर लेना है, एक्सेप्ट।
सक्सेस हो गया, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर एक पिन बनाने के लिए आ रहा है। जिस तरीके से आप फोन पे पेटीएम में जब भी किसी को पैसा भेजते हैं तो एक पिन डालते हैं ना, उसी तरीके से आपको यहाँ पर भी एक पिन डालना है। जब भी आप रिचार्ज करेंगे यही पिन डालना पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने चार नंबर का एक पिन डाल दिया। अब मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, अब जो हमारा पिन है वह सेट हो जाएगा। आप देख सकते हैं जो हमारा पिन है वह सेट हो चुका है, ठीक है। फाइनली हम एप्लीकेशन के होम पेज पे आ चुके हैं। आप देख सकते हैं कि एप्लीकेशन का होम पेज कुछ ऐसा होने वाला है। दोस्तों यह एप्लीकेशन इतनी बढ़िया है, इतनी बढ़िया है कि मैं आपको क्या ही बोलूं। मैं कल मात्र पांच रिचार्ज करके इस एप्लीकेशन से सौ रुपया कमा लिया। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पहला ऑप्शन है ऐड मनी का। आपको ऐड मनी पे क्लिक करना है, आपको यूपीआई पे क्लिक करना है, कितना पैसा ऐड करना है यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं। अभी मैं आपको ऐड करके दिखा दूंगा, ठीक है। बाकी यहाँ पर दूसरा ऑप्शन है रिचार्ज का। जैसे हम रिचार्ज पे क्लिक करते हैं, यहाँ से आप मोबाइल का रिचार्ज कर सकते हैं। आपको नंबर डालना है और आप इजीली रिचार्ज कर पाएंगे। अमाउंट कितना डालना है, ठीक है, सारा कुछ अभी मैं आपको बताऊंगा। अब यहाँ पर हमको एक डीटीएच का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ से आप सारे के सारे डीटीएच का रिचार्ज कर सकते हैं। सारे के सारे डीटीएच के रिचार्ज पे आपको साढ़े तीन परसेंट कमीशन मिलेगा। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर फास्टैग रिचार्ज है, उसे भी आप कर सकते हैं। यहाँ से बिल पेमेंट कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड का, पोस्ट पेड का, इलेक्ट्रिसिटी का, फास्टैग का, गैस का, ब्रॉडबैंड का, वाटर बिल का, लैंडलाइन का। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है। तो फिलहाल हम बैक करते हैं, बैक करते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा चैट विद सपोर्ट का। अगर यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आप इनसे डायरेक्टली व्हाट्सएप के थ्रू बात कर सकते हैं, हाय हेलो करके जो भी आपको बात करना है, ठीक है, प्रॉब्लम हो रही है आपको बात कर लेना है। यहाँ पर एक ऑप्शन है टॉक टू अस का। अगर आप क्लिक करके डायरेक्टली कॉल पे बात करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। यहाँ पर एक ऑप्शन है रिपोर्ट का। जैसे हम रिपोर्ट पर क्लिक करेंगे यहाँ पर कितना बैलेंस है सब कुछ शो हो जाएगा, ठीक है। हमने कितना रिचार्ज किया, कितना कमीशन हुआ, यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं। अभी मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। यहाँ पर आपको सारा का सारा रिपोर्ट मिल जाएगा। अब दोस्तों नीचे आपको दो ऑप्शन मिलेगा, कैशबैक का, चेक बैलेंस का। तो जब भी आप पैसा ऐड करेंगे, अगर आपको पैसा देखना है चेक बैलेंस पे क्लिक करेंगे, ये आपको दिखा देगा कितना पैसा है, ओके। बाकी यहाँ पर एक ऑप्शन है क्लिक here का। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करते हैं आप देख सकते हैं कि सारा का सारा यहाँ पर जो बिल पेमेंट का ऑप्शन है वो आ गया है। बाकी मोर के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। यहाँ से अगर आप चेक करना चाहते हैं कि हमको कितना कमीशन मिलने वाला है किस रिचार्ज पे, आप इजीली चेक कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं पोस्ट पेड है, मैं पोस्ट पेड पे क्लिक करता हूं, आप देख सकते हैं कि सब पे साढ़े तीन परसेंट, आप देख सकते हैं सब पे साढ़े तीन परसेंट, ठीक है। बाकी सारे एप्लीकेशन में अगर आप चार्ट देखेंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एयरटेल में 1.3 परसेंट, आप देख सकते हैं 1.30 परसेंट, और बीएसएनएल में साढ़े चार, वी आई में साढ़े तीन, जियो में एक परसेंट, और आप देख सकते हैं जियो लाइव में जीरो पॉइंट फाइव परसेंट। ओ भाई इतना कम कमीशन <laughs> छोड़ो यार। तो हम आते हैं उस एप्लीकेशन में direct pay4u में, ठीक है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको सब में साढ़े तीन परसेंट मिलने वाला है। अगर हम डीटीएच की बात करें, डीटीएच में आपको साढ़े तीन परसेंट मिलेगा। पोस्ट पेड में आप देख सकते हैं दो दो रुपया मिलेगा, ठीक है। यानी अगर आप कोई बिल पे करते हैं तो उस पर आपको दो दो रुपया मिलने वाला, आप देख सकते हैं दो दो रुपया किसी भी बिल को आप पे करते हैं उस पर आपको दो रुपये मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन जो हमारा डीटीएच का है, रिचार्ज का एक नंबर है, ठीक है, एक नंबर है। बाकी दोस्तों अगर आप थ्री डॉट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको आपका सारा डिटेल मिल जाएगा। केवाईसी करना है, एग्रीमेंट है, जो सारी चीज़ें आप देख सकते हैं, लॉग आउट करना है, पिन चेंज करना है, सारी चीज़ें यहाँ पर आपको मिल जाएंगी। लेकिन अभी इनका एक फीचर नहीं आया है रेफर एंड अर्न का, वह जैसे आएगा मैं आपको बता दूंगा। लेकिन यह एप्लीकेशन काफ़ी बढ़िया है, आप ज़्यादा से ज़्यादा नौ से दस रिचार्ज करके अपना रिचार्ज यानी ढाई सौ तीन सौ वाला रिचार्ज फ्री में कर सकते हैं इस एप्लीकेशन की मदद से। अब चलिए दोस्तों हम थोड़ा सा पैसा ऐड करते हैं और मैं आपको दिखा देता हूं कि हमें कितना पैसा मिलता है।
अब चलिए हम आपको बैलेंस ऐड करके दिखा देते हैं। आप देख सकते हैं कि अभी मेरे अकाउंट में तेरह रुपये है, ठीक है। तो हम ऐड बैलेंस पे क्लिक करते हैं और हम यूपीआई पे क्लिक करते हैं। यहाँ पर हम एक हज़ार रुपया ऐड करने वाले हैं, ठीक है, एक हज़ार रुपया ऐड करने वाले हैं ताकि आपको ऐसा ना लगे कि नहीं यार पैसे फंस जाएंगे, कम पैसा ऐड कर रहा है, ठीक है। तो हम फटाफट अपने यूपीआई से यानी फ़ोनपे पेटीएम से कर देते हैं। तो आप अपने यूपीआई से फ़ोनपे पेटीएम से कर सकते हैं। सो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो थाउजेंड का रिचार्ज था यानी जो बैलेंस ऐड हम कर रहे थे यहाँ पर ऐड हो चुका है। अब आपको बैक जाना है, बैक जाना है। बैलेंस चेक करने के लिए नीचे यहाँ पर चेक बैलेंस है, क्लिक करेंगे। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक हज़ार तेरह रुपये हमारा हो चुका है, ठीक है। अब हम रिचार्ज पे क्लिक करते हैं, यहाँ पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल देते हैं। जिस भी बंदे का रिचार्ज करना आपको उसका मोबाइल नंबर डाल देना है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने नंबर डाल दिया। अब आपको स्पेशल ऑफर पर क्लिक करना है। अगर आपको ऑफर पता है तो डायरेक्टली आप अमाउंट डाल के रिचार्ज कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बहुत सारे अमाउंट आ चुके हैं, ठीक है। कौन सा रिचार्ज करना आपको, तो यहाँ पर मुझे एट फाइव नाइन वाला करना है, ठीक है, तीन महीने का डेढ़ जी बी आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने सेलेक्ट किया। अब हम रिचार्ज पर क्लिक करते हैं। अब जैसे हम रिचार्ज पर क्लिक करेंगे हमको पिन नंबर डालना पड़ेगा, जो पिन हमने बनाया था, ठीक है, रिचार्ज करते समय वही पिन नंबर डालना पड़ेगा। तो चलिए हम पिन डाल देते हैं। तो फाइनली हमने पिन डाल दिया और यहाँ पर आप देख सकते हैं रिचार्ज सक्सेसफुल हो चुका है, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर पेंडिंग में डाला, लेकिन मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं कुछ दो तीन सेकंड बाद यह सक्सेसफुल हो गया।
सो उम्मीद करता हूँ कि ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आता है तो please like share channel subscribe करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।